तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे फ्रेंड्स। मैं Rahul chauhan एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके YouTube channel R S technical Guru में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जो भी fino के मर्चेंट्स हैं उन सभी के लिए काफ़ी बड़ी गुड न्यूज है फ्रेंड्स। ये क्या गुड न्यूज है, आपने कुछ तो थंबनेल भी देखी होगा, देख ही लिया होगा, और बाकी का मैं आपको इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं डिटेल में कि कैसे आपको fino Bank का Minor Account ओपन करना है और क्या-क्या इसमें आपको सर्विसेज सुविधाएं मिलने वाली हैं और क्या आपको कमीशन मिलने वाला है, सारा कुछ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फ्रेंड्स। तो बिना वक्त गवाए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर पहली बार आए हुए चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे फ्रेंड्स। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो को भी इसे लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को Start करते हैं। वीडियो शुरू करने के लिए हम लॉगिन कर लेते हैं अपने fino Payment Bank के पोर्टल को। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने fino Payment Bank के बीसी के डैशबोर्ड पर, मैंने लॉगिन करके रखा हुआ है फ्रेंड्स। क्या होता है फिर फ्रेंड्स कि स्कॉलरशिप के लिए कुछ स्टूडेंट्स आपके पास आते होंगे और वो उनकी एज जो है वो एटीन ईयर से कम होती थी, तो वो लोग Account ओपन करवाने आते थे, बट fino में Account माइनर्स के ओपन नहीं हो रहे थे। तो ऐसे में काफ़ी सारा आपको लॉस हो रहा था। जितने भी fino के मर्चेंट हैं उनके कस्टमर्स सारे वापस जा रहे थे और वो fino का Account नहीं ओपन कर पा रहे थे, क्योंकि हम लोगों के जो भी CSP पॉइंट पर आते हैं वो ज़्यादातर माइनर्स ही होते हैं फ्रेंड्स। स्टूडेंट ही Account ओपन करवाने के लिए आता है। बड़े Account जिनको ओपन करवाने होते हैं वो सभी लोग ब्रांच में डायरेक्ट जा करके अपना Account ओपन करवा लेते हैं फ्रेंड्स। और वही सर्विस फ्रेंड्स लाइव नहीं थी, तो ऐसे में काफ़ी सारी बहुत सारी प्रॉब्लम्स उठानी पड़ी। हम सभी fino के जो भी CSP पॉइंट जिन लोगों ने ले रखे हैं उन सभी को बहुत प्रॉब्लम उठानी पड़ी है, पर अब वो दिन जा चुके हैं फ्रेंड्स। fino में अब Account Opening माइनर्स की Start हो चुकी है फ्रेंड्स। क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर डाल करके हम आपको दिखा देते हैं कैसे आपको Account ओपन करना है। आपको मोबाइल नंबर डाल करके और सर्च पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे डेस्कटॉप पर अगर मैं fino Bank के पोर्टल को लॉगिन करता हूँ, यहाँ पर Account Opening का ऑप्शन नहीं आता है। कुछ लोगों के साथ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है फ्रेंड्स, तो हम आपको ले चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, क्योंकि मो-, मैंने मोबाइल में मित्रा ऐप को download कर रखा है। अगर आपके साथ ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मित्रा ऐप download करके और उसमें आप Account Opening कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ।
तो यहाँ पर आने के बाद में आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है।
ठीक है। और जैसे ही आप सर्च पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले इधर साइड में आपका Account Opening का एक ऑप्शन आ जाएगा। अभी मेरे में नहीं आ रहा है, कुछ प्रॉब्लम हो गई है। तो यहाँ पर Account ओपन का ऑप्शन जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये चार्ट ओपन हो जाएगा, भविष्य सेविंग Account. इस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर सारे Account ओपन हो जाएंगे। आपको भविष्य सेविंग Account पे क्लिक कर लेना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका आधार नंबर मांगा जाएगा। आधार नंबर डाल करके आपको केवाईसी कर देना है, फिंगर लगवा लेना है कस्टमर की और सारा डिटेल फिल करके और आप Account ओपन कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।